पिल्कुल गेट के सामने ही स्टॉप है तो बच्चों को ना उदूर जाने की जरूरत है ना कहीं बस गेट के बाहर से ही बसेश मिलेंगी जो स्कूल अफ एक्सिलेंस स्टुडेंट जो स्टुडेंट जो स्टुडेंट करेंगे उनको बाहर कोचिंग लेने की जरूरत नहीं नहीं पढ़ेंगी जी बिल्कुल नहीं 9th, 10th, 11th, 12th ये 4 साल की बढ़ाई with competitive exams की तैयारी आपको बिल्कुल free of cost आपके स्टुडेंट को करवाई जाए तो दिल्ली की अर्विन केजरिवाल सरकार ने हमेशा से ही राजदानी दिल्ली की शिक्षा विवस्ता पर कास ध्यान दिया है और ये भी कहा जाता है कि ग्रेड भी किया गया है और साथ ही नए स्कूल ओफ एक्सिलेंस भी खोले गए हैं स्कूल ओफ एक्सिलेंस की संख्या अब दिल्ली में 37 हो चुकी है जहां पर 45 अलग-अलग streams में बच्चों को ट्रेनिंग दी जाती है इन ट्रेनिंग में बचे competitive exams की भी त्यारी करते हैं त दिल्ली के दर्याकला में तो आईए आपको दिल्ली के दर्याकला के स्कूल ओफ एक्सिलेंस में ले जाकर दिखाते हैं कि किस तरीके का ये नया स्कूल क्या क्या यहां पर विवस्ताय हैं किस तरीके के टीचर्स हैं किस तरीके की पढ़ाई होती है और क्या कुछ है आपको लेट साइड पर पार्किंग है और ये बिल्डिंग बिल्कुल न्यू बनी हुई है और अगर हम लोग इसकी लाइट्स देखें तो LED पैनल्स लगी है इन लाइट्स में चाहूंगी LED पैनल्स आपको दिखाए जाए कि यहाँ पर power saving का भी दियान रखा गया है हम स्कूल के अंदर आ गए है और ये exactly जो आप पीछे बिल्डिंग देख रहे हैं ये है administrative block यानि कि यहाँ admissions का सारा काम होता है और principals और staff यहाँ बैठता है और इसके अगर आप left में देखें तो ये building है क्योंकि ये तीन blocks में ये school बनाया गया है ये जो block दिख रहा है आपको ये है STEM block यानि कि हाँ पर science, technology, engineering और mathematics के students को classes जो हैं वो लगाई जाएंगी और इसके बाद ये जिस तरीके से हमने दिखाया था Adams block और Adams block के right hand sides पर ही humanities के students की classes लगेगी जो arts में इंट्रस्टेड है arts की stream लेना चाहते है 9th के बाद उनकी classes ये block में रगेंगी तो कुल मिलाकर तीन blocks में ये school बनाया गया है और खास बात यहाँ पर ये भी है कि जो merit list prepare होती है उसमें पचास प्रतीशत बच्चे जो दिल्ली के government school से आते हैं यानि कि जिन्होंने 8th class की पढ़ाई दिल्ली के government school से की है उनको importance दी जाती है उनको preference दी जाती है यानि कि 50% seats जो है वो reserved हैं सिर्फ दिल्ली के government school के students के लिए जिन्होंने सरकारी school से 8th class के exams दिये ह तो यह है स्टाफ रूम और आप देख सकते हैं यहां पर टीचर्स है सेफ्टी मेजर्स कभी यहां पर पूरा ध्यान रखा गया है हर कॉरिडॉर में fire extinguishers लगाए गये हैं और स्पेशली यह signboards लगाए हैं बच्चों को बताने के लिए कि कोई emergency अगर हो जाती है या को electric shock disaster management कैसे करनी है यह बच्चों को बता गया है boards लगाए गये है fire fighting के लिए बताया गया है कि किस तरीके से किसी भी emergency में आपको खुद को और अपने साथियों को सुरक्षित करना है और specially able children's के लिए यहां पर अलग से वाश्रूम बनाया गया है उनको ध्यान में रखते हुए ताकि उन्हें किसी तरह की problem ना आए और यह medical room देख रहे हैं आप ताकि किसी student को अगर school में medical emergency आ जाए तो उसे यहां पर first aid दी जाए और थोड़ा सा rest जब तक कि कोई doctor नहीं आ जाता यहां उसके parents नहीं आ जाते तो यह हम आ गए है आदम्स ब्लॉक के first floor के उपर और यहां योगा room है और यह resources room है यह है MP hall यानि कि multi-purpose hall धाइस्तो students के sitting के यहां पर विवस्ता है यानि कि धाइस्तो students को यहां पर बैठा कर projector के रास्ते आप देख सकते हैं यह projector लगा हुआ है और इस projector से सामने wall पर students को study करवाया जाएगा चाहे उनके seminars हो या किसी और तरीके के उनके assignments हो और seating arrangement यहां पर 200 students की है तो एक time पर अगर को special lecture है तो 200 students यहां पर आकर इसको technically देख सकते हैं और यह stage भी बनाए गई है कि जो teachers है वो यहां पर इस projector के माध्यम से जब students पढ़ेंगे तो यहां पर पूरी explanation उन्हें दी जाएगी तो बहुत बड़ा यह multi-purpose hall है यहां पर seminars भी होंगे और students की special classes भी लगाई जाएंगी sound system है proper sound system और यह fully air conditioner fully air condition है यह multi-purpose hall और आप देख सकते हैं lighting की भी appropriate यहां पर व्यवस्ता है science lab जहां सारा apparatus आप देख रहे हैं chemistry का भी है physics का भी सारा apparatus यहां पर available है और यह beakers और prism चाहे यह ammeter है voltmeter है तमाम तरीके की apparatus यहां पर रखे गए है students की practice करने के लिए और यह charts जो बनाए है students की यह भी आप देख रहे हैं कि देख यह human heart बनाया हुआ है बच्चों को practically पढ़ाई यहां पर करवाई जाती है classroom कैसे हैं जहां पर बच्चे बैठ के पढ़ाई करते हैं आईए आपको दिखाते हैं तो यह normal classroom है और मैम हमारे साथ यहां पर है मैम कितनी capacity है इस classroom के यहां पर 24 benches है तो लगाई गए हैं तो लगाई गए हैं तो लगाई गए हैं तो बच्चों तक क्लासिज में ही announcement पहुंच जाएं कहीं और उनको जाना ना पड़ें और यह बेंचे वगेरा भी हम देख रहे हैं यह new बिल्कुल बिल्कुल भी बिल्कुल बाली फिलिंग हमें भी यहां पर आ रहे हैं तो यहां से इजी ली ब्लाकबोर्ड भी विजिबल है कुछ बहुत जादा डिस्टेंस है नहीं और मुझे लगता है कि पीछे भी अगर कोई स्टूडेंट बैठेगा तो पीछे से भी ब्लाकबोर्ड इजी ली ब्लाकबोर्ड बेठेगा बेठेगा ब्लाकबोर्ड बिल्कुल क्लियर स्टूडेंट को हर जगा से नजर आएगा स्कूल ऑफ एक्सिलेंस की लाइबरेरी दिखाते हैं, यहां पर स्टूडेंस आकर पढ़ाई कर सकते हैं और स्पेशालिटी यह है कि जिस तरीके से स्कूल ऑफ एक्सिलेंस बनाया गया है खासतोर पर कॉम्पेटिटिव एक्जाम्स की तैयारी करने का तो यहां लाइबरेरी में सारे कॉम्पेटिटिव एक्जाम्स की हर तरीके की किताबे रखी गई हैं जिनको स्टूडेंस आके कभी भी पढ़ सकते हैं और अगर कोई प्रॉबलम है तो तुरंत जाकर अपने टीचर से भी वो कंसर्ट कर सकते हैं यह भी हाई-टेक बिल्कुल मॉडर्न तरीके का रीडिंग रूम बनाया गया है लाइबरेरी बनाई गई है और अब द्रॉड सकूल ऑफ एक्सिलेंस की लाइबरेरी में है हम और कुछ टीचर्स हमारे साथ यहाँ पर है उनी से जानते हैं कि यह स्कूल ऑफ एक्सिलेंस बाकी नॉर्मल स्कूल से कैसे अलग हैं स्टुडेंटस यहां आने के लिए क्यों इतने क्रेजी रहते हैं और किस तरीके की education और सुविधाई यहां दिजाती हैं तो मैम, school of excellence क्या excellence है यहां पर? स्टुडेंटस एंटरेंस दे के आते हैं थे इस तरीके की पढ़ाई यहां पर कराई जाती है अच्छा, उनको ऐसा वातवार नहीं मिल पाता था, इसके लिए बच्चे बहुत दूर-दूर जाकर के पड़ते था यहाँ पर इस एरिया में खुला है, पहला स्कूल है, जो बच्चों को इतनी अच्छी सुविधाएं दे रहा है तो इससे बच्चों आने वाले समय में देखने को मिलेगा कि यहां के बच्चे किस लेवल तक जाएंगे, चाहे वो नीट है, चाहे वो जेई के लिए हैं, यहां से बच्चे प्रिप्यार होकर ही निकलेंगे अच्छा, स्ट्रीम्स की अगर बात करें तो स्ट्रीम्स की इस तरीके से डिवाइड की गई है, स्ट्रीम्स के अकॉर्डिंग बच्चों को कैसी कैसी ट्रेनिंग मिलती है मैं इसमें जो है stream wise school खोले गई हैं जैसे humanities and science, commerce के लिए अलग school आपको देखने को मिलेगा जैसे ये वाला जो हमारा दर्यापु कला में स्कूल खुला है ये humanities and science के लिए है इसमें basically STEM के नाम से इसको जाना जाता है science, technology, engineering and mathematics basically इन पे ज्यादा focus किया जाता है और इसमें specialized courses की एक तरिके से तैयारी की जाती है ताकि बच्चा आगे अपना competitive exam है तरिके से उसको focus करते हुए curriculum का level और high करते हुए ताकि वो जो new exams है, neat है, JEE है, इनको crack पर पाए अब जो school of excellence से students जो study करेंगे, उनको बाहर coaching लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जी, बिल्कुल नहीं time भी save होगा, money भी save होगा, और जो students गाओं के जिस तरीके से मैम ने बताया है, कि जो बाहर नहीं जा पाते हैं, आने जाने की जिनको प्रॉब्लम हो, खास तौर पे girls की, अगर मैं बात करूँ तो, स्कूल है बाहर मैंने देखा दरियापुर कला का बाहर बसेज वगेरा भी जाती हैं, तो बच्चे आसपास से आते हैं, बिल्कुल गेट के सामने बसेज जाती है तो कोई प्रॉब्लम होगा, बिल्कुल गेट के सामने ही stop है, तो बच्चों को न उदोर जाने की जरूरत है ना कहीं बसेज गेट के बाहर से ही बसेज मिलेंगी, तो यह थी दिल्ली स्कूल ऑफ एक्सिलेंस की दरियापुर कला की प्रेमाइसेज, जो हमने आपको दिखाई, तीन ब्लॉक्स है, फुली हाइटेक क्लासरूम्स है, और किस तरीके से सारी सुविदाय स्टुटेंट्स क उसकी पढ़ाई खास तोर पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन की यहाँ पर तैयारी करवाई जाएगी, और एक भी बैसा स्टुडेंट्स को यहाँ नहीं देना है, सिर्फ आपको अप्टिट्यूड टेस्ट क्लियर करना है, आपके बच्चे को अप्टिट्यूड टेस्ट अगर क्लियर हो जाता है, तो मेरिट के आधार पर दिली स्कूल ऑफ एक्सिलेंस में नाइन्थ ओनवर्ड एड्मिशन, जो है वो स्टार्ट होगी, नाइन ट्रेंथ, इलेवन ट्रेंथ, यह चार साल की पढ़ाई, विद कॉम्पिटेटिव एक्जाम्स की तैयारी आपको बिल्कुल फ्री ओफ कॉस्ट आपके स्टुडेंट्स को करवाई जाएगी, तो यकीनी तोर पर ये बहुत ही अच्छा उपराला है, बहुत ही अच्छी पहल है, उन स्टुडेंट्स के लिए जो की दूर दराज के इलाके में रहते हैं, या फिर पैसे के अभाव में अपन का जो पढ़ाई है, वह उसको पर्जियू नहीं कर बाते हैं, लेकिन स्टुडेंट्स शार्प है mind is what means have to do it,ैसे स्टुडेंट्स के लिए एसे स्कूल ओफ एक्सिलेंस जो है बहुत ही माईने रखते हैं